नमस्कार दोस्तों, Study Today with Biplab YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों आज का ये वीडियो class 10 के छात्रों के लिए Weekly Test के लिए Science का पेपर है। दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मैं आप सभी विद्यार्थियों को ये कहना चाहता हूँ कि आप लोगों का जो Weekly Test हो रहा है अब इसमें कुछ बदलाव हो चुका है। एग्जाम का जो पैटर्न है वो बदल चुका है। अब आप लोगों के एग्जाम में objective, objective plus subjective question देखने को मिलेगा। दोस्तों एग्जाम में ऑब्जेक्टिव प्लस सब्जेक्टिव दोनों सवाल पूछे जाएंगे। कुल प्रश्नों की संख्या 16 रहेगा, कुल प्रश्नों की संख्या 16 रहेगा, बट 10 ऑब्जेक्टिव, 10 ऑब्जेक्टिव आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा और 6 क्वेश्चन आपको सब्जेक्टिव देखने को मिलेगा। तो दोस्तों चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन गिवन है 1 किलोवाट आवर निम्न में से किसकी इकाई है? तो ऑप्शन गिवन है शक्ति, ऊर्जा, बल और विद्युत धारा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो विद्युत ऊर्जा होगा। याद रखना ऊर्जा का एसआई मात्रक क्या होता है? जूल होता है। बट ऊर्जा का व्यापारिक मात्रक किलोवाट आवर होता है। ऊर्जा का व्यापारिक मात्रक होता है किलोवाट आवर, व्यापारिक मात्रक। और याद रखना 1 किलोवाट जो आवर होता है, 1 किलोवाट आवर को ही 1 यूनिट कहा जाता है, इसी को ही यूनिट कहा जाता है। और 1 यूनिट का मान कितना होता है? 1 यूनिट का मान होता है 3.6 इंटू टेन की पावर 6 जूल होता है। 3.6 इंटू टेन की पावर 6 जूल होता है, याद रखना। और याद रखना शक्ति का एसआई मात्रक क्या होता है? शक्ति का एसआई मात्रक वाट होता है और बल का एसआई मात्रक न्यूटन होता है, विद्युत धारा का एसआई मात्रक एम्पियर होता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 2 गिवन है, क्वेश्चन नंबर 2 गिवन है, जब किसी चालक तार से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो गतिशील कण है। ऑप्शन गिवन है परमाणु, आयन, प्रोटॉन या इलेक्ट्रॉन। तो इसका जो राइट आंसर होगा ऑप्शन डी होगा, इलेक्ट्रॉन होगा। जब किसी चालक तार से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो गतिशील कण है इलेक्ट्रॉन, तो ऑप्शन डी होगा राइट आंसर। तो नेक्स्ट क्वेश्चन गिवन है, देखिए क्वेश्चन नंबर 3 गिवन है, विभवांतर मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं? तो विभवांतर मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं? एमीटर कहते हैं, वोल्ट मीटर, गैल्वेनोमीटर या कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा वोल्ट मीटर होगा। वोल्ट मीटर से विभवांतर मापा जाता है। और याद रखना वोल्ट मीटर को विद्युत परिपथ में पार्श्व क्रम में जोड़ा जाता है। वोल्ट मीटर को विद्युत परिपथ में पार्श्व क्रम में जोड़ा जाता है, ये भी पूछा गया क्वेश्चन है, याद रखना पार्श्व क्रम में जोड़ा जाता है। और एमीटर को श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है, और एमीटर को श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है, ये भी याद रखना।
एमीटर को विद्युत परिपथ में श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है और एमीटर विद्युत धारा को मापता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। Question number four, question number four given है, विद्युत परिपथ में एमीटर को किस क्रम में जोड़ा जाता है? तो ऑप्शन गिवन है श्रेणी क्रम, पार्श्वक्रम, दोनों या कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा एमीटर को श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। एमीटर को श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। विद्युत परिपथ में एमीटर को श्रेणी क्रम में जोड़ा जाता है। और एमीटर, ये जो एमीटर है वो क्या मापता है ना, विद्युत धारा मापता है। याद रखना एमीटर क्या मापता है, विद्युत धारा मापता है। और विद्युत धारा का एसआई मात्रा क्या है, एम्पियर होता है, ये भी याद रखना। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। और पार्श्वक्रम में क्या जोड़ा जाता है, पार्श्वक्रम, पार्श्वक्रम में किसको जोड़ा जाता है, विभवांतर को जोड़ा जाता है। याद रखना पार्श्वक्रम में विभवांतर को जोड़ा जाता है। तो इसका राइट आंसर श्रेणी क्रम होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। Question number five, question number five given है, एक प्राकृतिक सूचक है, मेथिल ऑरेंज, फिनाल्फ्थेलिन या लिटमस या कोई नहीं। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो होगा लिटमस होगा। लिटमस क्या है, एक प्राकृतिक सूचक है। लिटमस क्या है, एक प्राकृतिक सूचक है और लिटमस रंगीय सूचक की तरह व्यवहार करता है। याद रखना लिटमस जो है रंगीय सूचक की तरह व्यवहार करता है, ये भी याद रखना रंगीय सूचक की तरह व्यवहार करता है। और याद रखना जो मेथिल ऑरेंज और फिनाल्फ्थेलिन है ये क्या है, ये है संश्लेषित सूचक, ये भी याद रखना मेथिल ऑरेंज और फिनाल्फ्थेलिन क्या है, संश्लेषित सूचक है, संश्लेषित सूचक है, इसको भी याद रखना, ठीक है, संश्लेषित सूचक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। तो इसका राइट आंसर लिटमस होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, हल्दी कैसा सूचक है, हल्दी कैसा सूचक है, प्राकृतिक, संश्लेषित, रंगीय या गंधीय। तो इसका जो राइट आंसर होगा हल्दी प्राकृतिक सूचक होता है। हल्दी और लिटमस क्या होता है, प्राकृतिक सूचक होता है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन ए, प्राकृतिक होगा। और याद रखना संश्लेषित सूचक, जैसे संश्लेषित सूचक, संश्लेषित सूचक का उदाहरण है, याद रखना मेथिल ऑरेंज और फिनाल्फ्थेलिन। मेथिल ऑरेंज और फिनाल्फ्थेलिन को संश्लेषित सूचक कहा जाता है। और रंगीय सूचक क्या है, लिटमस। लिटमस एक प्राकृतिक सूचक है और रंगीय सूचक की तरह काम करता है, याद रखना लिटमस। और गंधीय सूचक क्या है, प्याज। प्याज क्या है, गंधीय सूचक है, याद रखना प्याज जो है ये गंधीय सूचक है। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन ए होगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, question number seven, question number seven given है, दिया गया चित्र क्या दर्शाता है। देखिए इस चित्र को ध्यानपूर्वक देखिए, तो दिया गया चित्र क्या दर्शाता है। ऑप्शन गिवन है, जल की बर्बादी को रोका जाए, सांद्र अम्ल क्षारक वाले बर्तन में लगा चेतावनी, धूम्रपान से बचे, या फिर ऑप्शन डी गिवन है, भोजन करने से पहले हाथ धोना चाहिए। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो ऑप्शन बी होगा। क्या होगा ना, सांद्र अम्ल क्षारक वाले बर्तन में लगा चेतावनी, तो ऑप्शन बी होगा इसका right answer question number seven का। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन गिवन है, मुकुलन द्वारा अलैंगिक जनन होता है अमीबा में, ईस्ट में, प्लाज्मोडियम में या लेस्मानिया में। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो ईस्ट में होगा। ईस्ट में मुकुलन द्वारा अलैंगिक जनन होता है। और याद रखना हाइड्रा में, हाइड्रा में भी मुकुलन द्वारा अलैंगिक जनन होता है। प्लाज्मोडियम में बहुखंडन द्वारा बहुखंडन द्वारा जनन होता है प्लाज्मोडियम में। और याद रखना अमीबा में द्विखंडन द्वारा जनन होता है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन को देखिए। क्वेश्चन नंबर नाइन गिवन है, परागकोश में होते हैं बाह्य दल, अंडाशय, परागकण। इसका जो राइट आंसर होगा वो परागकण होगा। ऑप्शन डी होगा राइट आंसर, परागकण। याद रखना परागकोश में परागकण होता है। और याद रखना परागकण का, परागकण का याद रखना परागकण का एक पुष्प से दूसरे पुष्प पर स्थानांतरित होना परागण कहलाता है, परागण कहलाता है। याद रखना परागकण, परागकण का एक पुष्प से दूसरे पुष्प पर स्थानांतरित होना परागण कहलाता है। तो इसका राइट आंसर परा परागकण होगा। परागकोश में होते हैं परागकण, याद रखना। तो नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए दोस्तों, ये अंतिम क्वेश्चन है क्योंकि इस बार, इस बार क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको टेन देखने को मिलेगा और सिक्स क्वेश्चन जो होगा वो सब्जेक्टिव देखने को मिलेगा, यानी कि टेन क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव देखने को मिलेगा और सिक्स क्वेश्चन सब्जेक्टिव देखने को मिलेगा, इसलिए ये अंतिम क्वेश्चन है। दोस्तों अंतिम क्वेश्चन गिवन है, भ्रूण को माँ के गर्भाशय के किस भाग से पोषण मिलता है? तो ऑप्शन गिवन है प्लेसेंटा, डिंबवाहिनी, ग्रीवा या अंडाशय। तो इसका जो राइट ऑप्शन होगा वो ऑप्शन ए होगा, प्लेसेंटा होगा। याद रखना भ्रूण को माँ के गर्भाशय के किस भाग से पोषण मिलता है ना, प्लेसेंटा से मिलता है। और ये भी याद रखना भ्रूण को माँ के रक्त से ही पोषण मिलता है। तो इसका राइट आंसर ऑप्शन ए होगा। आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल के साथ जुड़े रहिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट।